हालो वेटा कशे आहात सगत भले स्वागत है तुम्छा प्लाटफॉर्म वरती आपन एक नवीन बाज ग्यू नालो यह जाचा नाव है बुर्ट बूस्टर बाज बड़बर आपन आपन तैयारी कर लिगेला अता एक नवीन बाज ग्यूं आलो अपन जिस्पेसिपिकली काशाशी ओर्येंटेड नावन श्पेसिएड है प्राक्टिस कशी कराई और में नीट चाहिशो बाइन तुम्हें अल्रेडी शिकला है कि बाबा कहीं नहीं आप लाला लेस्ट आगा पीछा पाइस नहीं पहला शब्दा शब्दा काई आप अमाला काही आईडिया नहीं ए इस फाइन नसल दरी माहिति आचा आधि तरीपन का अच्छा लेक्चर मधे आपन काया करना रहोत कि अपला एक लेस्ट आए चाह नाव है ओर्गानिजम और पॉपुलेशन इकोलोजी चाह लेस्ट आए बगा या लेस्ट चाह इंपोर्टेंट कंसेप्ट्स कुठला है अपन टान चा बदल डिसकस करूँ मैंचे तुम्हें लेस्ट जरी शिकला नसाल या चाहाँ अधी नसेल रीट केला तयार नसेल की तयारी नसेल के लिए स्टिल एट डजन्ट मैटर कारें अपन काया कुरूयात आच्छा क्लास मधे कि वा अच्छा अपलेज सेशन असना रहा या सेशन मधे या लेस्ट चाह जवड़ा पन तुमचा साइटी काया होई तैयारी होन जायल ना तुमची थीक है तो बेटा देखो विडाउट डिलेइंग पहले एक बार में एक रफ आइडिया देती हूं कि हमारी यह जो बाट होने वाली है यह बाट में एक्जाक्टली हमें करना क्या है किस तरीके से हम हमारे कुठला पन लेस्न हो है अची तों माला 2 लेक्टि जो पोफ़ियह वी लेक्टिश यह है यह जाने तेलाने चैनल ने किसमितना क्या उप भाट तुम ऄड़े वीडिलीश कर लेंगे नेक्स्ष ऊक्रास नेक्स क्लास मदे organism and population या lesson वरती previously asked questions बोर्ट मदले questions discuss को रिया और कुछले questions याई ची probability आए ते questions discuss को रिया मंचे ब्रतिक lessons हो आए याचे study तुमचे दोन sessions होती correct first session जे आए या first session मदे तुम्हाला जापन concept चे या concept एक्स्प्लेइन करूं जांगे दिला जातिल second session जे असना रहा है या second session मदे आपन काया को रहा है तो lessons लेसंशी associated questions discuss को रहा है ओके चलो so I hope it is clear until now आथा आपन काया करो active start करो at the session तो बेटा देखो क्या है हमारा यह जो जापन काया है यह जापन काया है तो इसमें कौनसी कंसेप्ट है तो एक हमारा और अर्गानिजम एन एन्वार्मेंट इससे रिलेटेड कुछ basic terms है वो देख लेंगे फिर दो important concept आती है habitat और नीश तीसरी जी concept आपन डिसकस को रहा है तीज अपने दिसकस को रहा है तीज डिसकस कराई चाहिए जापने डिसकस कराई चाहिए एज डिस्रिबूशन और एज परामेड काया है विल डिसकस दाथ population growth मंझे नहीं का क्या कुछले factors responsible है population growth साथ याईने different टाइप चो population interaction चाहिए पॉइंट्स है अपने डिसकस कराई चाहिए तास डिसकस कराई चाहिए विट इट्स वेटेज कि मैंजे याचा अधी पन कुछला topics बरती questions आ ले लिया है यावे संभाव्य कुछले questions याई चाहिए question तर actual discuss आपन next lecture माध है उदा चाह लेक्चर माध है करूए आज पन आज जवा अपन अपना लेसेन बगो तेवह importance कुछला points ला जासते देचाहिए तेपन में तुम्हाला सोबद सोबद सांगे ठीके चालो तर बगा सगयात पहले का ही छोटे छोटे चोटे चाहिए चाहिए तर्म चाहिए अजेन ऑर्गानिजम पॉपलेशन कम्मिनेटी और बायोम ही चाहिए अगेन वनमार्ग पॉष्च्न हसे जाहिए जार्फचापर घंकी कुछा भण बनेंगा यह अधा था टोम वर्ती आधा ऑर्गानिजम में चैका है ओर्गानिजम इस दी ओब्व प्रिक्षा पगा आता सेकेंड टर्म जी आपली काया पॉपुलेशन भंजे काया है खुब सारे और्गैनिजम जवा जमा होतात एकत्र होतात राइट ग्रूप ऑफ और्गैनिजम यू कैन से इन सिंपल वर्ट पन भाया तैट इस नोट डिकरेक्ट डफिनिशन कारण जर बिटिंग जिओग्राफिकल एरिया मंचे एक खाद्या जिओग्राफिकल लोकेशन मद है काया है अश्यो अर्गैनिजम ताट बिलॉंग तो सेम स्पीसी त्या ओर्गैनिजम चा ग्रूप ला काया मुंतो भाया अपन पॉपुलेशन मुंतो संप्ली लक्षा टेवाइच जालेटर आपन जवा सेंसेश जी होते अपनी पॉपुलेशन जवापन कया करतो मैजर करतो फक्त है लास मैजर करतो ना हुवन स्पीसी तो ना किसो अवेद तुम्छा भरी पाईउ प्राणी यतना नंसा नंबर मुंस तो असे नहीं करत राइट तो पॉपुलेशन बिलॉ वह है किवा तुमता जिल्ल है या पर्टिकोलर एरिया मधे कुछले डिफरेंट टाइप चे अपलाला काया दिस्ताथ पॉपुलेशन दिस्ताथ तलापन काया मनालो बाया कम्मिनिटी आणि सगर शेवती बायोम आता बायोम मनझे काया रिजन वर्ट स्पेसिफिक क्लाइमटिक जोन मेंज मेंजर फ्लोरा एंड फॉना फ्लोरा मनजे अपला इस्तलकर इनिवल्स माइन आसे अ अर्निमला बाम मिजह करते हैं या स्पेसिफिक दिस्ति न कंडिशन नश्मिया評 आनि आणि स्पक्पवस्कैल्त gli ग्रॉन्त पायोम आ जसा डेजर्ट है ग्रास लाइंड ट्रॉपिकल फॉरेस्ट टेंपरेट फॉरेस्ट कुनिफर्स अनि अपले आर्क्टिक अनि अल्पाइन टंड्रा राइट यह वेगवेगा डाइप चे काया है बायोम से अता यह बायोम बदल की जे डाइग्राम है अगेन बगा लेटा ले प्रेजेंट्स रेनफॉल और भी आपका क्या है स्नोफॉल ठीक तर एक वर्षात मीन अनियल प्रेसिपिटेशन मंचे एक वर्षा लाग किती अवरेज प्रेसिपिटेशन रेनफॉल की वह स्नोफॉल होता है कुटला पर्टिकुलर जोग्राफिकल एरिया मधे आनि त्या त्या जोग्राफिकल एरिया मधे टेंप्रेचर ची रेंज कशिए यह अपला या ग्राफ में जे संगित लाएं बेजड ओन डाट आपन काय के लाए है जोग्राफिकल एरिया जहती यान्ना सहां डिफरेंट चा बायोम्स मधे डिवाइड के लिए और या आथे सहां डिफ एक पूरुना वर्षा मधे जे टेंप्रेचर है इट कैन रेंज बिट्वेन दिस टेंप्रेचर आइनी प्रेसिपिटेशन मझे पाणी पढ़ते है का दिता रेंफॉल की और स्नुफॉल बिल्कुल नहीं है तो इस टाइप आप आप बायोम इस डेजर्ट ग्रास लाइंड में तुम्हाला काया दिसता है तेंप्रेचर आज अगयन थोड़ी वाइड रेंज आप डेजर्ट और सब्रेचर अल्पाइन रेजिन मनादेजिट्व बायोम इस टैप्रेचर अगयन फॉड़ याउल आईज धे कंडिशन काशा आई है टेंप्रेचर अगयन आवरेज है तुरेट ऐन कोई तु अर्टिश खेंगता है शुकु जास्थी निया वी खüdH विए नहीं कि दिखे तो है तुम्हाला खुब जास्ती दिसातो है करेक्ट तरहे डिफरेंट सहा टाइप चे अपलाला काया जिसता है बायोम्स दिसेते उके उसके बाद देखो आपको दो टर्म्स आएंगी एक है आपका है विटाइट दूसरा है नीश इंपॉर्टिन टर् तो तुम्हाला डिरेक्ट ली काया यह हूँ शक्ता बगा आधर वन मार्क क्वेशन यह हूँ शक्ता कशा सैथी अपला डेफिनेशन लागी उनकी बाबा नीश मेंट जागा और डिफाइन हैबिटाइट अशा बदती चे डायरेक्ट वन मार्क क्वेशन यह चानसे साह और और टूमार क्वेशन यह चानसे साह कुछे अज डिफरेंस बिट्विन ठीक है ना तो अशे चानसे साह अपला है हैबिटाइट की वा नीश यह पॉइंट वरून अता हैबिटाइट की वा नीश है दो गंड आपन अर्टा का है हैबिटाइट मैंज अग्दी सिंपल यह उकर लक्षा तहिला साह है हैबिटाइट इस दी लोकेशन कि वा एका दी जोग्राफिकल प्लेस जित्हें आप लोग ऑर्गानिजम रहातो नीश इस लाइक दी जॉब आर्गानिजम परफॉर्म्स आता जवा जोब परफॉर्म के ला जातो तेवा डिफरेंट रिसोर् है यह अगर कम्माईन जा है यह का यह तरट रेप्रेजेंट नीश ठीक अग दी हम्ताता थे शिम्बल लेंगवेज मद्यांस अंग जोदा तर् धारियो नीश्रia वा जोब जावा के हवा यह हैब अपपिटाइट रेप्रेजेंट क्हा करते है वाग येस, it represents location, correct, okay, चलो, तर यह complete, habitat अनीश मह थे काई पॉइंटS दिले है, points of distinction, कुछ लेथ, habitat मेंज़े काई, is an area where species lives, जिते अपले species काई रहते है, reside कर रहता है, and interact with the other factors and काई है, prosper, दीगे, जिते रहाते है, आनी काई होते है, prosper कर रहता है, नीश मंझे काया बाए, नीश is a concept, यह concept है, तुम्हाला अशी, आता एक हाद है तो job title, as in teacher, तुम्हाला माईते है माज़ा title teacher है, तुम्हाला teacher है, कुटे दिसते है का अशी concept दिसते है का तुम्हाला, नहीं, नहीं है, that is a title, right, so नीश काया है बाए, it is a title, कुटे कहला, yes, how an organism lives or survives in the environmental condition, यह concept है, okay, चलो, दुसरी बश्ट मेंट है, habitat consists of numerous niche, एका habitat मद है multiple niche रहो शकता, नीश डूनाट है डूनाट केंटेन सच कंपोनेंट करेट अता मी तुम्हाला वाट लेग टीचर है मौनुन मी टीचर है मौनुन का माझा कुछला लोकेशन रिजाइड करा देगा असा थोड़ी असत करेट ओके उसके बाद देखो क्या एफेक्ट ऑफ टेंप्रेचर रेंफ अपले हैबिटाइट ला हे जे टेंप्रेचर रेंफॉल और अपले बाकी अधर अबायोटिक फैक्टर जा चेह लाइट है पीएच जला स्वाइल जाला है सब अबायोटिक फैक्टर्जे यह है यह अभिटाइट लाएफेक्ट करता है नीश जैनीश में प्लोप एनरजी वन ऑर्गैनिजम तो अनादर ऑर्गैनिजम थू एको सिस्टम नीश मद आपन का अप्जवर करतो बाए अनर्जी जा फ्लो कसा है ओके तचानांतर हाबिटाइट सपोर्ट्स न्यूम्रेस स्पीसी आट टाइम एका हाबिटाइट मदे मल्टीबल स्पीसी असो शकता नीश जाए है कि कंसेप्ट थे ना तर एक और एक ऐसेप्ट जीए एक कुठला तरी पैटिगुलर एका स्पेसिफिक और गयानिजम साथ ही अपली के बला है दोन और गयानिजम चे नीश कधित एक्जाटली सेम रहु हूशकत नहीं देगन ओवरलाप बटेगन नेवर भी सेम करेंग इवन इवन इफ यू हाव टू टीचर्स वार बाइलजी बालाजी साथी दोन दरी टीचर असले तरी पनभाई एक टीचर जै तुम्हाला काय शिक्वेल मेभी बॉटनी दूसरे टीचर जै ब्जुलोजी शिक्वाई तत करेंग दोगाण चीपन शिक्वाई ची पधत लाप होत नहीं ओके दे कान बजए एक्जाक्ली सेम रहुआ शकता है दोन और गयानिजम चे नीश थोड़े फार ओवरलाप हो शकता है एक्जाक्ली सेम कधिस्रा अनार नहीं ओके चौलो उसके बाद देखो क्या है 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 फिजिकल प्लेस नीश इस अन अक्टिविटी अन अधिए फ्ल्वेटाइट में खुप सरह स्पीसीज रहुआ शकता जावाकी नीश जिया ही कशिया सते इटेश स्पीचीज स्पेसिफिक उके चालो उसके बाद देखो क्या है बिटा मेजर अबाटिक फैक्टर्स इंफ्लूएंसिंग है विटाट्स पंज और निया नि पहले काया बाद टेमपरेचर दूसरा है वाटर लाइट अडी स्वाइट गो थ्रू देश्वें सगय जासती आर्गेटाइट ला मेजरली इंफ्लॉएंज करना रहा जो फैक्टर है डाट इस टेमपरेचर करें अपन बगतो ना कि जा क्रेंट प्लेस में थे टेमपरेचर अ अपने तुम्हीं एक का वंता टेमपरेट कि वा टेमपरेट मनना पिक्षा ट्रॉपीकल रेन फॉरस्ट चिः करें रोपीकल रेन फोरेस्ट माले जितके डाइवर सिटी अपला लासिस ते तेव घुख से तुम्हाला आर्क्टिक की अटार्क्तिक का मध नहीं दिशनर बर टेंप्रेचर काया करतो है इंपोइटेंट रोल प्ले करता है और गयानिजम चाहा है अबिटाइट अच्छे डिस्रिब्यूशन शी असोसियेटेड जिते टेंप्रेचर जासती है जारती थे रेंफॉल पंट दर का जासती जाला अतर काया बनता अपले ट्रॉपिकल करतो है और गयानिजम चाहा डिस्रिब्यूशन ला अफेक्ट करतो है अगेन इंपोइटेंट पॉइंट है वगा टेंप्रेचर शी असोसियेटेड ना तुम्हाला बाद दोन टर्म्स दिलेला है हाँ दोन टर्म्स कुछला एक है यूरी थर्मल दूसरी जी टर्म है याला साई कर्दम्हें बाद दोस्रिबа सरिंटेम मार्मा पंद में तो lot cloth अगेन वन मार्क केस्जिंण और डफिरेंश ब्रेंट मार्क क्षचन यहां चाश्चे आहे तर् डिफिरेंश चा क्षचनला तुम्हाला डारlex टेंड दिलेला है तो घंडे डिरेक्टलि ठीक है तर बगा अश्यो और गयनिजम विच गैन सर्वाइव इन दी वाइड स्वाइड रेंज ओफ टेंपरेचर अश्यो और गयनिजम जानना तुम्हीं सबजीरो टेंपरेचर में देखाला कि यह 40 आए 50 डिग्री सेल्सीज तेंपरेचर में देखाला देखें सस्टेन ते सर्वाइव करो शकता है अशा अनिमन ला आपन का यहां मेंड़ना यूरी थरमल ओके शेए हमें स्वाइड तो नेगेटिव 20 डिग्री सेल्सीज टेंपरेचर तर इंधे पना अधे अधा है जो पास 50 डिग्री सेल्सीज तेंपरेचर जाला राता इंधे पन अपना यूमा करेक्ट ओके आणि तेच्स तेनो थर्मल में जमक यह चाहिए एक्जाक्ली अपोजिट अश्यो अर्गैनिजम जे करते लिए नारो रेंज ओफ तेम्परेचर करेंट देगें सर्वाइव इन लिमिटेड तेम्परेचर जसा स्नो लेपड या स्नो लेपड ला तुम्हें पोलर बेर अंटार्क्टिक अवरूंगा इकड़े आपले अपले अपला इसस्टेन करें नहीं करेंड तर कहा है स्टेनो थर्मल हार दी आनिमल जे काया करता च्छ सर्वाइव इन लिमिटेड तेम्परेचर आणि यह चेपन दोन टाइप है थर्मोफिलिक मंझे जे काया र नहीं सर्मल मंझेचे वाइट रेंज ओफ तेम्परेचर ला सहन करो शकता तशेकाया यह जे गोट से काउव मान शीप मंकी राइट नारो रेंज ओफ तेम्परेचर ला सहन करना रे ओर्गानिजम कोन है है कही रेप्टैटाइल सहीच जीच चलो उसके बार देखो बेटा क अधा वाटर शी असोशियेटेड कही टर्म्स है जा स्पेसिफिकली डिटर्माइन करता है और गयानिजम ते रहुषकत कि नहीं रहुषकत स्पेसिफिकली डिटर्माइन करता है त्या पर्टिकुलर वाटर मधे कुठली और गयानिजम सस्टेन करो शकता है आपन समुद्रा चा पानी पीतों का नहीं पीत इन फैक्ट ऐसा संगित ला जाता कि बबा तुम्हीं समुद्रा मधे समझा दून तीन दिवसांसेटी जरका क बरोबर है याचा माँचा डीटेल रीजन जे बाया तुम्हीं जावा लेसन शिकाल तेवा इजी तुम्हाला माहिती बड़े राइट लक्षा टेवाटर यह वाटर इल्टिमेटली डिटर्माइन करता इस्पेसिली वाटर मधे सॉल्ट कॉंसेंट्रेशन किती ही डिटर्म करने जाएट कि वहां काही अशा फिश्य सहेट जाभ फक्त मरीन वाटर में राथ तुम्हीं शार्क लाग थी फ्रेश्वर्टर में जाव गितलत का नाई सापड़त कि वहां तुम्हेट आपले जाव फिश्य सहेट आज रोहू एक कतला फिश जी यह है यानना तुम्हीं म this is also another term, अरे इथा यूरी थर्मल नाला हाँ, इथा यूरी थर्मल नाको, इथा यूरी हलाइन कि वा स्टेनो हलाइन, अशी टर्म अशालावे, ठीक? इथा यूरी हलाइन का मतलब क्या है, यूरी मतलब हमने क्या बोला, वाइड करेंट, अबिलिटी ओपन अख्वाइटिक ओर्गानिजम तु सस्टेन और तु सर्वाइब इन वाइड रेंज ओफ सैलिनिटी, बंजे अशी ओर्गानिजम जे कहा है, फ्रेश वर्टर में पन र यूरी हलाइन, अबिलिटी ओफ अख्वाइटिक ओर्गानिजम तु अडप तु नारो रेंज ओफ सैलिनिटी, बंजे फ्रेश वर्टर में तु स्टेन करनार नहीं, कि वह वाइस वर्सा कंडिशन, अश्वाइटिक ओर्गानिजम ला अपन कहा है, स्टेनो हलाइन, ओके, कि अधा दो गैन मरे पन कहाँ फरक्षा है बगा, बेक हैं एन सेस्टेन इन फ्रेष वाटर, स्ल्ट वाटर, ब्राकेश वाटर, कोण अपले यूरी हलाइन, इकड़े अपले लागा है रिस्ता है, जस्ट अपन पॉइंट डिस्कस के ला, बढ़ा, बढ़ा, यह चाहे टर्म्स यह बड़ा पुढ़े डिसकस करुए सद्धा फक्ता लक्षा था सुदेत कि यूरी हलाइन जे आर मुस्टली ओस्मो कन्फॉर्मर्स स्टैनो हलाइन आर मुस्टली ओस्मो रेगिलेटर्स ओके आणि इते तुम्हाला एक्जांपल्स दिले कि कहीं फिश है जाशी मॉली यह है कि वह अपली अपले जे ग्रीन क्राब्स और इल इस आर दी आनिमल्स तुम्हें फ्रेश वाटर ब्राकिश वाटर मरीन वाटर कुठे घाला है सस्टैन करूंगे तिल पर एक्जांपल है जाशी गोल्ड फिश धाली कि वह और बहुत सारे एक्जांपल तिल जardi वे खैस्मिया शार्क होगा या फिर आपका कोई बी फ्रेश वाटर फिश लेलो रोहू या फिरंकी कुला हो गे । यह यह कोण सेतने di can sustain ओनली इन फ्रेश वाटर ये मरीन वाटर में नी करेंगी तुगर कोई सी यह इसका जुड़ तो यह मरीन वरटर वाली फिश्ध है यह फ्रेश वाटर वाली यह इनस्तेन कर पाएंग तरह अठर्च घ्रॉ प्लांट्स मद है लाइट ची रिक्वार्मेंट का है बाँ आप आप इसली फार्स फेक्टर एडट इस फोटो सिंथेसिस यह तो हमें पता हिये कि फोटो सिंथेसिस जी यह अचा आप लाइट रिक्वार्ट है बट अलॉग विद दाट लाइट इस ऑल्सों नेसेसरी फॉर प्लांट इस फिनोमेन जाए तैला फोटो पिरियोडियोडियम मंता राइट ची दूरेशन डिटरमाइन करूं प्लांट जाये अचा मदे फ्लारिंग यह तेक इवा नहीं है याचा वे तरी ता आइण की काया है प्लांट मदे एक स्पेसिफिक हॉर्में अचा प्लांट र याला आपन कुठला हर्में बनतो है औक जिन करेक्ट बर अनिमल्स मदे लाइट चा प्रेजन्स की वा अप्सेंस हाँ बरेश्ट चा कोष्टेन ना का करतो तो डिटरमाइन करतो कुठला आता फोटो संथिस तरह प्लांट साथ होता है आनिमल्स के फोटो संथिस करत नहीं अनिमल्स मदे इस्पेशली जे सीजनल ब्रीडर्स है या सीजनल ब्रीडर्स मदे आजो ब्रीडिंग पीरियेड है हाई डिटरमाइन के लादा तो किती डूरेशन साथ ही लाइट प्रेजन्स है करेक्ट याचा वेते रिखता काही अपले जा अनिमल्स है यान्चा मदे ला प्ले करतो बगा एक तर जाले अपले ब्रीडिंग मते दुसरा जाया है थे इस्पेशली जा माइग्रेटरी आनिमल से है कि यह माइग्रेटरी बर्ड से यह यह जाया है इंपोर्टल को प्ले करतों करेक्ट ओके तो इस्वाइल तो हमें पता है भाहिया कि आप किया है जो हमारे प्लांट्स के अरे बड़े अर था ना तरह स्वाईल बढ़े किती मोट मधे किती अमाउंट मधे करेक्ट उसके बाद देखो नेक्स हमारा जो पॉइंट है वह है रिस्पॉंस तो अबाइटिक फैक्टर कुछला अबाइटिक फैक्टर से हैबिटाइटल अफेक्ट के लगवी डिसकस दाट है अब इसके बाद ही हमारे और करेंजम रिस्पॉंड किस तरीके से जरते है यह इसको तो चार तरीके है देखो कौन से एक है हमारा रेगिलेशन दूसरा जो है वह हो गया कनफॉर्म माइग्रेशन और चौथी जो टर्म है वह है सस्पेंड अगेन एक्जाम्बल्स लक्षाट थेवा रेगिलेशन कुटला बद्धति नहीं केला जाता है इते अगेन दोन टम्स एता है कुटला एक है ऑस्मो रेगिलेशन सेकेंड है थर्मो रेगिलेशन दोनोई टम्स याद रहनी चाहिए हमें ठीक है उसके बाद देखो कनफॉर्म और बरूम्टमिया देला गें यह यह अंगिन गानिच दिक्रअंग ठेक्ट भॉय जया आशे जर्छाट फिनोमेशन ल करंद रहा था सेम्स एल्टिया धना अलीया घिला ग्रadas homeostasis homeostasis meaning maintaining constant internal environment in varying external condition या condition लापन किवा या phenomenon लापन मिठलबा homeostasis okay आता homeostasis यह है काही ओर्गानिजम का शब अधाते नहीं मैंटेन कर रहा है thermoregulation as in तुम्हें वर्ड एकले cold-blooded और warm-blooded animals तर warm-blooded animals मेंजे कौन असता है अगें चलो एक नहीं slide बना लेते हैं अब देखो warm-blooded या फिर इसी को दूसरा नाम देया जाता है भहिया आपका क्या मैंटता त्यालाच एंडो-thorms ओके एंडो-thorms कि वहां warm-blooded animals मेंजे कौन अश्य animals यह क्या करो शक्काष्ट तत्ततततत देय कैन मैंटेन कौनस्टेंट बॉडी तेमप्रेचर करेट जह वहां कि cold-blooded animals यहा है यह इनना दूसरी टर्म यहा है cold-blooded और अर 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 आपकाष्टो-thorms कि वह अंखी एक टर्म है बगाए एक तो थर्म स्टेटी आर अल्सो कॉल्ड ओई किलो धर्म्स वां ब्लाइड आर अल्सो कॉल्ड होमियो धर्म्स यह तीरने टर्म्स अल्मोंस्ट बनान दी सेम तिंग रिप्रेजेंट करता है ठीक है चलो सब कोल्ड ब्लाइड आनिमल्स क्यान नॉट मेंटेन कॉंस्टेंट बॉडी टेंप्रेचर अशा है काई टर्म से है ओके अब इसके बाद को क्या थर्मो रेगिलेशन कर रहा है अनिमल मतलब क्या है इंटर्नल दो तरीके से तर्मो रेगिलेशन होता है यो यह जो वर्म ब्लाइड मतल यह हिसा क्या करता स्न्लाइट लाइट यह थिंध्र करेंप डॉडी है अश्यवा रीज़न में करता है जान दो से बिए चालो दूसरी जी तर्म है औस Garr Warum उस्मों हां वर्ड कशाशी रिलेटेड है स्वाल्ट अन्वाटर कॉंसेंट्रेशन और आपन्स इंटर्नल ओस्मोर्टिक कॉंसेंटरेशन मेंटेन करूं तो करेंट तर अश्या ऑस्मोरेगिलेशन जा है अप लगला काही आई मिल जाहे बचाहिए आपकर और और अस्मोरेग Osmotic Concentration ETC ठीक एक्जांपल जो अल बर्ड्स अन मैमल्स है क्या करता है आर थर्मोरेगिलेटर आज वेल आज वेल आज ओस्मोरेगिलेटर है क्या करता है बोडी से टेंपरेचर आणी ओस्मोरेटिक प्रेशर जया है मेंटेन करून ठेवता है आता अश्यो अरगानिदम जो र बाहेअग में फैसे की अथ जडहाता है था झाद तो शिडह आज यह तो इस न आद आंगा एल्स ऑस्मोर्य कोर्म एंड मार्गा प्रेश्यो और म depends on the जो तर्म है मैंने थोड़ी देर पहले आपको यह जो चार्ड बता था इसमें दिर्खा था Osmo conformers, Osmo Regulator, confirm करने बंजे आंचा में जखाया है Body चो Osmotic Concentration कासा चेंज होता है, बाहर जसा चेंज जाला तरसा आतलो concentration पन चेंज जाला, that is Osmo conformers, Osmo Regulator बंजे internal Osmotic Concentration maintain करूं थावाईचा, that is Osmo Regulator, करेक्ट, चलो उसके बाद देखो क्या है बिटा third अपलेजी टर्म है, that is Migration, आता Migration बंजे काया, temporarily एका जा प्लेश में दूसरा प्लेश कड़े काया काया चा, move कराया चा, बाइट temporary, permanent नहीं बंदा अपन, करेक्ट, so temporary movement, moving away from stressful habitat, stressful condition ला, avoid the anxiety, temporarily एका था organism, favorable condition ला, favorable place में दर्का move जाला है, तला आपन काया मनतो है, Migration, return to original habitat, when stressful condition is over, ठीक, आनी वापस जाता, जा stressful condition कशी जाली है, संपली है, अश्या, condition ला आपन काया मनतो, this is called as the Migration, okay, mostly अपला है, migration कोडा मते दिसता, birds मते दिसता, example पन तुमाला दिले, बरेशे birds जाया है, हिवाया मते काया मता, Siberia पसुन कुठे, move करता, अपला राजस्तान ला, move करता, correct, आणी फोर्थ जी टर्व है बाया बाया बगा, तला आपन मनतो, suspend, आता, suspend करना मेंज़े, temporarily stop करूँठे है, correct, तर organism, unfavorable condition ला, skip कराई साथी, काया करता है, टेंपररी ली एक अधी growth है है, कि वात आणी लिवेंग जाया है, टेंपररी ली halt करूँठे होता, थांबूँठे होता, थोड़ा वे असाथी, तुम्ही movie pause करूँठे होता, बगता बगता आचा न, कई काम आला था, सेम बिल्कुल था साथ, अड़ थड़ा नो कोई, आँ बगता कॉन साथ है, मतलब कॉन साथ है, अनिमल्स में यह हमें देखने को मिलता है, अब देखो जैसे, क्या है, it is done by reducing metabolic activities and going in this stage of dormancy, अब कहां दिखता है, thick wall spores in bacteria, fungi, lower plants, का ही अनिमल मना plants, कि वाँ फंगस यांचा मध है, spore formation होता, तो यह spore चा आत, जो organism हैं का साथ, suspended है, हा कही ग्रो करतने, metabolic activities almost negligible अस्तर, correct, तर spore is a good example, परत, seeds जेया है, seeds of higher plant, क्या सीड चा आत, embryos होता है, हाँ, obviously, हाँ, respire करतो हो, बागी metabolic activities अपलाला है चा मतले दिसतने, correct, third जेया है, that is, मझे, जवा तुमी seed sow करता है, soil मतले, ता अचा नंतर इस प्लांट ग्रो होता हो, जो प hibernation during winter, snow अपले काया है, especially snow region में, मझे, जीत है, खुब जास्ती snowfall होता है, इथे अपले जे, काही animals है, काया करता है, hibernation में जाले जाला अपन, दूसरा term में, winter sleep मनता है, okay, hibernation is winter sleep, काही animals है, जे एस्टिवेशन में जाता है, मझे, summer seasons हो, summer season में, खुब जास्ती temperature है, ता चा होता है, body में, water loss नहीं भाइला पाईजे, so, हाँ, summer season, skip करें, जाठी काही animals, summer time में, काया कराता है, estimation में जाता है, okay, example is, snails अनी, fishes, याचा परती, again, difference between, एखादी, हलका सा, एखादी मारका साथी, question आला तर आला, okay, example, याईचे chances है, which animal undergo hibernation, और which animal undergo estivation, पुढ़े detail, डिसकस को रहा है, अचा बदल, आणि, एक term है, diapause, diapause मन जाकाया है, again, stage of suspended development, observed in zooplankton species of pond and lake, बंजा काया है, आता, mostly हेचे जू प्लांक्टन से इतना बड़ा, ये काया करता है, लार्वल स्टेज चात्रू एंचे मते development होते है, आता, for example, यान्नी काया कहला, एग लेके ले, suppose, अरे, आता, या एग मधुन काया है जाला, एक लार्वा बाहर आला, या लार्वा परस्ट हाँ जो लार्वा आहे, माँ परत, डेवलाब होतो, आणी, सेकेंड स्टेज वर्ती काया जाली, अचे, डेवलाप्मेंट अपला अपला अब्सर कराया मैं आली, आणी, दोन लार्वल स्टेज आला नंतर हाँ अडिल्ट मध है, डेवलाप होतो, for example, suspend होना, स्वारी, डाय दो अप्रोज मधह कंडिए काय जाता, आता, इमाज्सिंघन हाँ अपला अपला लार्वा है, एक मधान भाहर निघाला, इसेकेंड स्टेज मधे जवाहाँ अपली अपली अन फॉरेवल इलासे टेवला डीचन अली, अधा, अन फॉरेवल खन्डिशन आले, अमोय अपला नर्वा जो है जर हां second stage मते गेला तरहां कया होई अधर सेस्टेश नहीं करो शक्नार तच्छम हुए और्गानिजम इटरेन इस ओरिज्टनल फॉर्म second stage मते गेला है जो परण्त है अन्धेर अंफर्वेबल कंडिशन निगे तट निगुन जात नियूफ प्रवेसрахा वा जो उसको आपे शो कि वोड़ाय वह सक्पाइब्स सेशोय मोद इसवनेशन चाहसरो थोरा झायदा सब्भाईयोटम्क यह उसक पहरो मात जो क्या होता है को सब्रक्राइब्स प्राइब्स हारा है एस्टिवेशन मद है अनिमल्स काया करता है summer skip करता है इतना so they will look for moist cool and shady place to sleep ठीक है भाईया हाइबर्नेशन मद है काया prevent के लिए दाता it prevents any internal body damage due to low temperature जवा कि एस्टिवेशन मद है काया है excessive water loss ला काया के लिए दाता prevent के लिए दाता due to high temperature हाइबर्नेशन मद है water water loss नहीं वहला पाईचे है आपन काया करता है prevent करता है hibernation take place in warm and cold blooded animals दोनिया अनिमल्स मद है अपना हाइबर्नेशन बगाईला में था जस्ट मैट्स है कहीं मैमल्स है कहीं बर्ड्स है करेट जवा की estivation जए estivation take place in cold blooded animals such as snail earthworm and rocks ओके बटा चलो तो यह हो गया आपका difference state board मद है point 3 discuss नहीं के लेला है detail मद है NCRT ज़रका को नहीं रिफर कर रहा था सिल तो बटा यह आपके लिए important है उसके बाद देखो क्या है adaptation आते बाद adaptations जए different type चे adaptation obviously अप्ला ओर्गानिजम मद है दिस्तात का बर करन externally ज़रका unfavorable condition है कि वह कहीं challenges face करता एखाद ओर्गानिजम तर यह challenges ला easily face कराई सथी एखाद ओर्गानिजम ने स्वता मद है चेंजे सांग लिया है एक्स्ट्रीम एंवार्मेंट में sustain करने के लिए हमारे और्गानिजम ने जो कुछ खुद में modification ला लिए उसको हमने क्या होला बटा adaptation ठीक है तो adaptation तीन तरीक है क्यो सकते है morphological physiological behavioral important है यह क्योंकि इसमें से या तो आपको behavioral modification कौन सा है इसमें सवाल आ जाएंगे या फिर morphological physiological adaptations कौन से है example पूछ लेंगे आपको टीक अशा बता दीजे question यह चांसे से एक्जांपल अब यह चांपल लग्षाट है तो आपला ला तरह एक्जांपल में तुम्हाला इते अल्रेडी कोट करूंते ले बगा आता जासा morphological adaptation morphological और फिजीलोजीकल adaptation कुटे कुटे अपला बगाईला मेलता है एक्जांपल सांगितले जसा पहला adaptation है डेजर्ट प्लांट्स मदे अरे डेजर्ट प्लांट्स मदे इस्पेशली कुटला पधती चे अडाप्टेशन बगाईला मेलता है एक्जांपल से बगा अब यह डेजर्ट में पानी वैसे ही कम है टेम्परेचर बहुत ज्यादा पानी गम है तो यह वाटर लॉस को प्रिवेंट करने के लिए हमारा प्लांट यह क्या करेगा हमेशा स्ट्राइब करेगा तो यह modification कौनसे वांसे एक है इनका गुटिकल है लीफ के ऊपर का जो कवरिंग वो गैसी बहुत ही थिक होती है थिन लेयर है तो पानी जल्दी उडियर अगर होगी क्युटिकल की तो पानी जल्दी एवापोरेट नहीं होगा, तर का है थिक क्यूटी के लिए, सेकेंड जै संकन स्टोमाटा, अनिमल्स मदे, स्टोमाटा जै, इस्पेशली डेज़ेट प्लांट मदे, थोड़े आत गे लेले अस्ताद, तला आपन संकन स्टोमाटा मनतो, स्टोमाटा जै है, नाइट टाइम ल क्रैसुलेसियन, आसेड, मेटाबॉलिजम, अगें डोंट वरी, तुम्हाला डीटेल नहीं है, फक्त लक्षा ठेवा, कि कैम पाथवेज यह है, अपनला डेज़ेट प्लांट मते जिस्ते, इस वन अप दी, वन अप दी अडाप्टेशन, ओके, लीव जै है, याला काय कहला स्पाइन मते मौडिफाई के ला, मौर्फल अजया, फ्लारिंग प्लांट मते तुम्हें टर्म शिक ली असल, यह लाचा आपन कहा है मनतो, फाइलो, क्लेड, जवा लीव स्पाइन मते मौडिफाई होता, तना फाइलो क्लेड मतला जाता, स्टेम जो है, हाँ, लीफ लाइक स्थेम फक्षेप शंक बनतो, और स्टेम फोटो संथेसर, नॉर्मल प्लांट मेदे स्टेम फ्लाइज। आपन कहा होता है पांद या प्लांट ने यह खाए कहलार आँ्अचा लीफ ला मतें डवलक यहा लेफ आवेलेबल नहीं है फो फोटो सिंतेसिस कोन करना रचा एंगें एग्जांपल कोने आचा ऑपनशीप एग्जांपल है उसके बाद देखो क्या एडापटेशन of mammals from colder climate again जरूरी है बहिया एक मार्क दो मार्क का कुशन आने के चांसेज है का है adaptation mammals में दे कुछले adaptations दिसता है तर पहला adaptation का है shorter snout, tail, limb and limbs to minimize heat loss मैं जब बॉडी चाहिए एक्स्ट्रीमिटी इतना ज़सा नाक है, कान है limbs जया है यांसा size छोटा अस तो colder region मतला climate मधे ज़ए animals रहता है अशा animals मतले shorter extremities बगायला महता है याला ज़ए मडला ज़ए एलन्स rule काबर कारें जितका जास्ती लाम extremities जास्ता जितका surface area जास्ती जितका surface area जास्ती ते उड़ा heat loss पन काई होई जास्ती होई so to prevent that animals of colder region have shorter extremities this is called as Allen's rule directly Allen's rule पर question है जास्ती जास्ती है और colder region मतला animals मधे कुठला adaptation अपलाला बगाला मेरता that can also be a question चलो second जह है that is presence of thick blubber blubber मन ज़ए काया है बाँ fat ची layer correct thick fat ची layer आस्ती especially कोंटा colder region मतला climate मदराना रहाना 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 रहानाना रहाना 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 है उसके बाद गया बटा anti-freezing components और anti-freezing compounds of arctic fishes पाणी बगा अगधी temperature खुब कमी असता है यह low temperature मधे पन अनिमल चे वड़ी फ्रीज नो खो आपरेशने काही सिखने अनिमल से ने प्रेजिंट ए रिजन ऑनके प्रेजनी प्रेजने अटी फ्रीजिंग प्रेजने नाचे इन अडशान्तर एड़ाप्टेशन अधा सिखने Leads अन्य चाहिवा चीछ, उन्ची वर तुम्हे जाता आपन जातो त्या वहला अपला अग्दी नौजीएटेड ओमिट मंझे उल्टी आले सरके वैटते थकवा यह तो खुब जास्ती ठीक हाइट तुम्हें घुब फास्ट काया बीट करता ऐसा वैटता जला हाइट पाल्पिटेशन मतले आपन ओके यहाँ रीजन काया है कि तु यह प्लेश्वरतर चाल ले तुम्हां बोला करता है कि constant में अपना उक्सिजन का प्रेशर बहत ही कम है तो इसे इस condition में खुदो को क्या करना है आपको acclimatize करना है acclimatize करना मतलब temporarily उस condition में खुद को adjust कर रहे हो ना तुम तर बाद एकादी condition मधे temporarily स्वताला adjust करा है जाटी body नी जे changes आनले ताला मतलब जाता acclimatization adaptation ही जे term है it is used for a complete species acclimatization जाए है एकाद एकाद इंडिविजुल मतलब जाए चांस है तर acclimatization मतलब जाए है altitude sickness खुब वर जर्गा गेला तुम्ही तर RBC जा count जाए हाँ हाँ होता आपला ब्लड मतलब इंक्रीज होतो more RBC production binding affinity of hemoglobin decreases hemoglobin जाए है ही कमी होते तिसरा मनजे increased breathing rate जाए है changes आपला जिस्ताथ temporarily काद जो परंत तुम्ही वर high altitude वरती है तो परंत normal level वरती जाए है तर काई है changes जाए है अगेन काई होते है reverse back होन जातिल करें तो यह भाई है acclimatization उसके बाद और example है जैसे extreme temperature मधे पन काही आपले organism दिस्ताथ especially archybacteria तर यांचा cell membrane जाए है या cell membrane चा components मधे काहे है काही changes आपला जिस्ताथ as compared to normal bacteria उसके बाद देखो यह यह चलो हाँ पॉइंट है बगा cell modification cell wall modification in archybacteria they live in extreme habitat आणि यांसे जाए cell wall है they lack peptidoglycan this is one of the modification observed in archybacteria mode of various poly हाँ sorry made ही जी peptidoglycan जी है ही काया it is made from sorry peptidoglycan नी cell wall जी है कणाची अपले archybacteria ही कशापसन बन ले लिया है various polysaccharides and glyco sorry glyco conjugate and protein sorry हाँ काया है अपला cell wall जी है ही कशापसन बन ले लिया polysaccharides जी glyco conjugate जी कहीं proteins बन ले लिया जी they decrease ही जी components है कुछले polysaccharides जी glyco conjugate जी proteins है काया करता है membrane ची fluidity जी ही काया करता है decrease करता है okay तरह ही काई modification है archibacteria मतले pressure tolerate especially marine animals जी है marine organism जी है water जी प्रमेंडस pressure present है पंड़ या pressure मुय है यानची cell break होतनी burst out होतनी या जी भाण काया है यानचा मतले special pressure tolerance है अगेन काहे इनिमल बहा जशें कैंगारू रैठ हाँ सा इनिमल या बहा हाँ जन्रली विदाऊट मजा आणि पानी नहीं जारी पिला तरी पना सिस्टेंट करो शक्तों करेक्ट कारेंड हाँ काया करतों चैसिंकल वॉतर्ट केमिकल वॉतर मा जाता एक एकप्जामबल दकामग ही जी रियक्शन है तुम्हें रियक्शन है रेस्पिरेशन ग्लुकोज ला बर्न के लिए प्रेजन्स ऑफ ऑक्सिजन आपको मिल गया स्योटू यह तो हम क्या कर देंगे यह जब एक्षेल करेंगे तो इसको बॉडी के बाहर हमने रिलीज कर दिया है जब वाटर है ना यह वाटर यहाला एक्चली मतले दाथा केमिकल वाटर तरहां जो अपला कंगारू रहत है ना यह केमिकल वाटर ला यूज करता है जहां पन मेटाबोलिक अक्टिविटीज मध बिहेवियरल रिस्पॉंज अपन अडेटेशन कुछले भागितले लहां और नहीं पीजोलोजीकल अडाप्टेशन भागितले बिहेवियरल अडाप्टेशन कुछले आ जसा काही आनिमिल जहां चैमोफ्लेज करता है चैमोफ्लेज मैंट जहें अबिलीटी टु ब्लेंड बाग्राउंड बाग्राउंड वधे तुम्हाला चटकन सा पड़नर नी अशी एक अबिलेटी जे याला एक्चली मड़ाता हो तू कैमोफ्लेज करेक्ट एक्जांपल स्पेंड दिले जशे प्रेइंग मैंटिस लीफ इंसेक्ट है काई एक्जांपल सहे क्या करता है खुब जाग्राउंड पैंथर अल्मोस्ट शेम निस था तकरेक्ट हलका सा दिफरेंस है इन फाक्ट तुम्हीं चीता ला पाण या पॉइंट मधे आड करो शकता है बट चीता अनी जैग्वार जो है कि या चीता अनी लेपर जायांचा मधे कुब नोटिसेबल दिफरेंस है यान प्रश्क इन दी सन एड एब्सवर्ब हीट तू मेंटें टेंग कॉंस्ट बोडी तंपरेचर वाइला विंटर टाइम बना कि वा लो टेंपरेचर जावा अगदी अर्ली मॉर्निंग ला कि वा लेट आट नाइट डजर्ट में आ अथा ता तेंपरेचर को कमी असा तर आता यह कमी टेंपरेचर मॉर्ण है फ्रीज नों को वाइला क्या जाज़ा साथी इस्पेशली जवहां काया है तेंपरेचर जासा सा रेज होता है ताय वहाला अपले हाज़ा डेजट लिजार्ड है यहां काया करते है देविल गो इन दिस सन सन लाइट में बस ता सो दाट तैं यहां काया करता है दे बास्क इंदी संसन उनात जाउन बस ता करेक्ट बरोज अगेन सम स्पीसीज बरो इंदी इन्टू दी सांड टो एस्केप फ्रॉम हीट अगेन डेज़ेट कंडिशन में काया है डेज़ेट में तेंपरेचर कदी-कदी खूब जासती जाता आता यहां अन्फेवरेबील कंडिशन ला काया कराया चाए श्किप कराया अवाइड कराया चाहिए अनिमस करता बरो मनचे घड़ा खुटता थानिया घड़ा चाहाली बिलात जाउन रहता था त्करेक्ट टो एसकेप हीट इस अनादर मॉडिफिकेशन ओकी अड़िकेशन माना कि वा कि इसथे चान्सेश बसा है अंवा विकेशन खुटत तो यहां पराव फॉर्मिच यह लाइन फेक्रीटा मैर बहुस और भीच न क्यारन के वे दृदिस का बम बन्रौर मेल supportive उस 로 miteinander प्रीके न सवाल आशकता है यहां फिर डेफिनेशन आ फ्रूर्मिला के लए के लिए क्रत टीं चलो नंने को बर्थ रेट का मतलब क्या बर्थ रीट को हम क्या बोल रहें रहें मतलब हमारी नैटली प्रेस कर रहें तो बहुत है डून लाइव बर्थ बंज़ इतो लेनार अपन टोटल लाइव बर्द अपोन काई है टोटल पॉपुलेशन टोटल पॉपुलेशन प्रीविएसली किती होता आटला पॉपुलेशन मेंना कि या ओरीजनल पॉपुलेशन मेंने आपन ठीक है करन्ट टोटल लक्षात नहीं है नर ओरिजिनल पॉपिलेशन कधी ओवर स्पेसिफिक पीरेड ओफ ताइम ठीक है पर येर और पर मंथ वाटियर हां कहा जाला अपला एक स्पेसिविक क्राइटीरिया जाला ठीक तर आता एक्जांपल दर का बगाया जाला कैसा अपला नहींर जाला एक स्पॉन करन्च में या पोइंट ममाधे ओरिजिनली या ओरिश्फांट या इस वर्षां हो था पॉइंट मथे का जनला नमबर इंक्रीश जाला ओरिजिनली फटी ओते आफ्र वन यह तुम्हीं हो अब्सर माला दिसला वाट ना लोटेस प्लांट है, अधार्टिकल कंडिशन ठीक है, काया स्लांगेता है तुम्हाला कि at time t you had only 40 lotus plant ठीक है, at time t plus 1 काया है बाझजा एका वर्शा नंतर जा तुम्हें औबजार केला, तोटल लोटेस प्लांट की दिदिदे दुसले तुम्हाला हमार एक शेवीश मैं जह वाड किती प्लांट से जालिया है 80 प्लांट से 80 प्लांट से इंक्रीज तुम्हारा दिस्तो है करें तो नवीन प्लांट जह थे किती है 80 ओरिजनली गीती होते है 40 in one year मैं जह आप बर्थ रेट जो अहे ही थे तुम्हारा का दिस्तो है कि बाबा येस, two plants are getting increased in that population per year, असा आपन बोनो शकतो है, ठीक है, चलो, सवाशा में बताती नहीं काया काड़तो हो, अपना birth rate, similarly death rate दो है, death rate पन आपन असा इस काड़ो शकतो, ये काया लिला, आपन natality, mortality असा लिए इना, भई या mortality की आज़ाएंगी, total number of death upon size of original population, original population कितना था, वो particular year में, ये क्या represent करेगा आपका, mortality या फिर death rate represent करेगा है, और तीसरी चीज़ जो है भईया, वो है sex ratio, तो अब sex ratio क्या है, relative abundance of male and female in a population, है ना, तुम्ही काया कर ला, अपना sex ratio जरका काड़ा है चाजा जाला, तो कैसे लिखोगी भईया, number of males upon number of female in a population, करेग्ट, of that particular population, ये क्या represent कर रहा है भईया, अपका sex ratio represent कर रहा है, ठीक है, चलो, तो ये कुछ terms है, important terms है, कहीं से भी सवाल आने के chances होते है, उसके बाद, age pyramid, आता age pyramid, बंज़े काया, again, T, 2 mark, और, 3 mark, question can come from here, काया represent कर रहा है, age pyramid, it represents the structure obtained, when age distribution, that is percentage of individual of given age or age group, is plotted for a population, बंज़े एखा द्या population मद है, तुम्ही काया कर रहता है, ये एज चाहिशो बाणी, number of individual चाह ग्राफ, तुम्ही काया केला, plot केला, ठीक है, त्याते ही, ये एज पिरामिट मद है, तुम्हाला specifically काय दिशाता है, age distribution according to the gender, करेट, male आने अपला female चेहा है, यान्चा population, एक आद्या particular काया है, particular time span मद है, किती रहेले, time span ने, sorry, एक आद्या population मद है, male आणी female चाह पोपिलेशन किती है, याचा measure, याला आपन काया है मद तो है, age pyramid, है ना, तो ये age pyramid में आपको क्या दिख रहा है, यह कुछ specific criteria देख रहे है, as in, 0 से 4 साल के जो बच्चे है, इन में देखो, ये male का, male की density कितनी है, females की density कितनी है, या फिर age group between 5 to 9, इस में male का number कितना है, females का कितना है, ठीक है ना, याला आपन काया मद तो है जे distribution है, याला मद तो आपन age pyramid, ठीक है, उसके बाद देखो, population growth, आथा population growth साथी तुम्हारा काया है, कही pyramids दिले, especially, है जे pyramids हैतना, these represent age pyramid for countries with rapid, slow, zero, negative population बगए, population growth बदल बूले है, या डाइग्राम बदल discuss को रहा है, again important diagram है, आता है, या डाइग्राम मद बगए, तुम्हाला काया रिस्त है, हाँ, जो age group है, हाँ, age group काया represent करहा है, this age group represents, या ये क्या represent कर रहा है, population between, जिनका age group जो न, ये कितना है, जो बच्चे है, उनका और 14 years तक ये हमें क्या दिख रहा है, age group दिख रहा है, फिर उसके बाद, ये वाला जो age group है, second age group, ये क्या represent कर रहा है, भाईया, 15 से 44th, अरे, चलो, ये age के जाब से लिखने से अच्छा न, हम इनको नाम देता है, क्योंकि हमारी ecology की term में इसको na, specific words से use किया गया है, ठीक, ये जो age group है, याला आपन कहा है, तो this represents pre-reproductive age group, इतने काया है, this represents reproductive age group, आणी हा जो age group है, ये जो आपन कहा है, तो post-reproductive age group, correct, तो इनका आप देखो, इनका distribution कितना है एक complete population वे इन यह determine कर रहा है वो population steady fast growing किस तरीके का है आता है इत्या अप्लाला काया दिशात है रिप्रेड़क्टिव और पोस्ट रिप्रेड़क्टिव एज ग्रूब जो है भरपूर दिशतो है जबा कि पोस्ट रिप्रेड़क्टिव एज ग्रूप मतले लोकर जयत कि वहां नमबर आफ पोपूलेशन कसा है अधिक कमी है यह यह गुरूब जो है यह किया धिखार रहा है रापिड ग्रोथ दिखार रहा है क्योंकि ये जो pre-repruductive age group वाले जो लोग है कुछ ही सालों में कहां चल ना और जितने ज्यादा लोग रीप्रेडाक्टिव एज में वो क्या करेंगे फार्स रीप्रड्यूस करेंगे तो इंक्रीज किसमें होगा यह प्री-प्रेड़क्टिव एज ग्रूप में होता गाएगा है ना चलो रेंज लिओन गी हो यह ना 0 to 14 इते गाया है 15 to yes 44 आणि इकडे 45 and अब आवव कि इते वागा काया जितके जास्ते रिप्रेडक्टी एज मतले लोकर तितक जास्ते काया है प्री रिप्रेडक्टी एज ग्रूप चा नंबर इंक्रीज होच जाई आणि पॉपलेशन चासो साइस आ है औहुह इन्क्रीज अचा जाई तो असा पॉपलेशन करपेड़ रापीड ग्रोथ दाख होता है ठीक इस मघाथ प्रिप्रेडुप और आपका रिप्रेड़क्टी एज ग्रूप इसकी कॉम्पारीटीव ली यह जो है यह नो बतारह जिंग कहाँ पे होा यह दोनों में ही चेंग हो रहा है तीनों मेहीँ उत दिखे है आपको इन ऐए गर्झिस में What the your viewpoint 0 में तक यह ज़िशत जीरों ग्रॉथ साथ Bat amazing करेक्ट जबागी बर्थ रेट जो आया इथा अपना कस दूस्तों कमी दूस्त होता है करेक्ट यंग्स जे यंग्स्टर जे इस्पेशली प्री रेप्रेड़क्टिव एज में दले यंजा नम्बर का सब्सक्राइब कमी आ है आणि अचा में वाड पन खुब फास्ट होनार आटसा जो पॉपैलेशन और याला पन खावन टो इट ब्रेजेंट्स जीरो ग्रोथ करेक्ट जीरो ग्रोथ कावर बर्थ रेट लेट इसले इनक्रीज उच़ाई जितका पॉपैलेशन ही था एड होता है ति पॉपैलेशन जी वाज जी बाबा यहां देखो आपको क्या द पॉस्ट रट्विप फेज वाले लोग यह ओंगे आपका जीरो ग्रोथ ऑल्मोस्ट जीरो ग्रोथ दिखरें हमें यह इस तरीके के क्या कहेंगे पॉपुलेशन में और यहाँ देखो 니्टी ग्रुध मतलब यहाँ पे भुज़ा यह पोगाल के प्री प्रेदक्टिव टीट उर प्री एज्गया तौट ऐद्ध sympathy ग्रुप ट्रवी टीड़ी ग्रुप आगें अ है जौ के बाट डेंच से जोमिशत से पंपतिव that is population density, n हाँ जो letter है, हाँ रिप्रेजेंट करतो है, population density या टर्म ला, ठीक, तो population density भेंजे काया बबा, कि एक पर्टिकुलर जोग्रोफिकल रीजन में, कित्ती आप ला population दिसत है एक आप अर्गानिजम सो, over the period of time, कैसे डिफाइन करोंगे, yes, आपन मराठित दे एक्स्प्लेइन केला, इंग्लिश में ते कसले लिए नार, number of individual, पर, sorry, number of individual in a particular geographical area, over the period of time, उसको हमने क्या बोल दिया, population density, ठीक, तो ये particular geographical area में, कितने लोग है, उसको हमने बोला, population density, तर ये population density ला affect करना रहे ना बाड़ा, चार factors है, तो कुछले, एक है natality, मैंजे birth rate, दुसरे जा है mortality, जिसको हम बोलते है death rate, third जा है immigration, fourth है emigration, आदा कशा पद्धत इने population density ला affect करता था बागा, birth rate, number of birth वाड़ला, कि वा नवीन individuals अरका जन्माला है तो है, तर population काया होई, वाड़ेल, करें, चो नाटालिटी helps in increasing population density, बरोबर, पाइंट जाली, खाई जाली, डेथ जाली, तर population से size काया होई, कमी होई, सो, mortality जो है, यह क्या कर रहे है, आपके population density को कम करने का काम करती है, birth rate, increase कराईज़ा काम करें, death rate, population density कमी कराईज़ा काम करते है, ठीक है, ओके, फाइन, उसके बाद immigration और emigration, immigration मतलब बाहर से permanently आपके country में रहने के लिए कोई लोग आ गया, उसको हम क्या बोलेंगे, immigration, emigration मतलब यहां से कहीं दूसरी जगह चले गए, ठीक है, तो emigrants क्या करते हैं, भाईया, population density को increase करते हैं, और emigrants यह क्या करते हैं, population density को कम करते हैं, तर यह चार वेगवेगे factors है, जो population density ला का करते हैं, affect करते हैं, आइन, population density ला जर तुम्हाला मोजायचा cell, तर यह अच्छा साथ ही, आपन काया करते हैं, एक formula यूज करते हैं, कुटला formula है, nt plus 1, मतलब आज के duration में, आज के भाईया, date में, आपको population density कितनी दिख रही हैं, यह identify करने के लिए, हम कैसे calculate करेंगे, population density, add and t, मतलब पिछले साल, थाना, previously population कितना था, plus, population को increase करने के लिए, कौन से वहाँ से factor responsible थे भाईया, natality, और दूसरा जो है, immigration, so birth rate आणी immigration, minus, याननी काया के लिए, population लिए increase करने के लिए, पर population लिए decrease करने रे factors कोंते है, death rate आणी immigration, correct, तर यानना, तुम्हें काया के लिए, original population जो होता, last year ला जो population होता, या population मधे, yes, वाइड कोणी कोणी घतली, birth rate आणी immigrants नी, या population ला decrease कोणी गेलो हता, death rate आणी immigrants नी, correct, तर याचा overall results जो आपलाला मेल, या चारी factors हा, तला काया कराया जो है, अपला, original population मधे add करा, आपलाला काया मेल, आत्ता चा period ला, जी, population density है, 30 आपले, correct, चलो, उसके बाद देखो, हमारा जो point है, वो है growth model, दो different तरीके के growth model है, यह मैं पता है कौन से, exponential growth model, logistic growth model, भहिया, जरूरी topic है, दोन पद्दत ही चापलाला काया जिस्तात बाग, growth models जिस्तात, अजिन, उठले आहे, एक जो model है, याला आपन काया मतला, exponential growth curve, आणि हाल जो आहे, this is logistic growth curve, exponential की वाई याला, सुमें काया मनता है, geometric growth, आणि second यह, that is logistic growth, अब यह, exponential growth मनझे काया है, कि बगा, जर एक आज पॉपिलेशन मद है, resources जिया है, है unlimited है, unlimited resources मनझे, abundant place, जागा भरपूर है, food material भरपूर है, पाणी भरपूर है, काही competition नहीं है, अजिए आईडियल कंडिशन जर काया है, तर अपना organism, हाँ size कासा करतो, exponentially increase करतो, example बगा, originally, एक अज इंडिविजुल होता, यह, population बज़े, suppose, एक अज ऑर्गानिजम होता, काही tension नहीं, काही चिंता नहीं, खाने पिनाचे, काही सुस्ती नहीं, मझे, काही यह आन्ना गःर नहीं है, तरचामोय, एक ऑर्गानिजम नहीं कखिला है, divide के ला, एक बैक्टिरिया होता है का बैक्टिरिया बस्utta दोन बैक्टिरिया ज़ले बैक्टिरिया ने डिवाइड के ला विग आप फूर बैक्टिरिया तिन तो इन इंक्रीज हो रहा है अबर capable गॉल्जा ज데ेन बाद क्रिया चार थो अर्च ये ग्रोथ कब हो रही है भाईया जब unlimited क्या है resources है ये तो पहली चीज और दूसरी there is no competition ऐसी ideal condition अगर है तो हमें क्या दिख रहा है exponential growth दिसाते हैं correct पंद अच्छुली आशो होता का nature मदे exponential growth possible है का unlimited resources for unlimited time without competition पॉसिबल इस नहीं है correct ताच्छा मुझे नाच्रिली नेचर मदे अपनला जी जनरली जी growth observe करायला मिएते है ती कुछले टाइप चे बाहा लोजिस्टिक growth परन इनिशली जरी आपना ओर्गानिजम ठाक असा होते है वं 28 बेक्टिरिया जोन गिलेट बट अब प्रभ्ल्लम क्यों होगा यहां तक तो यह हमारे बेक्टिरिया ने नंबर इंक्रीज कर लिया पर एग्जाम्पल बट यह चाना नंतर जर का प्लों पोपुलेशन अंखी एक्स्ट्रा एंख्री इंक्रीज हो शक्णर नहीं आता यहां-कॉंस्टेंट लेवल होए लिए पोपुलेशन मेंटेंट के लजाइ ना संधारी आ फेस काया है स्टेश्नरी इनिशिनले इनिशल व्लांद फेस देन exponential phase जो होता है that is log phase और थर्ड काया है अपला stationary phase ठीक तर यह टाइप चा ग्रोथ model जाए है generally अपला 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 ecology मदे observe करा है ला meta ओके और इसी में देखो यह जो हमारा point है ना इसी में यह हमारे growth model जो है इसमें आपको एक term आएगी जिसको हम बोलता है carrying capacity important term है भाया definition यह है chances है what does it mean by carrying capacity of the population it represents the highest number of individual and ecosystem or a habitat can sustain और क्या है भाया कि किसी या फिर highest number of organism that can sustain in a population उसको हम क्या बुलते है उसकी carrying capacity ठीक है तो चलो यह क्या होगे हमारा दो different type के growth curves और सबसे last वाला जो हमारा point है that is भाया क्या है आपका population interaction तर वेग वेग यह टाइप चे अपला population interaction दिसेता है again definition and यहां पर देखो यह point में हमें क्या क्या याद रखना है एक तो पहले definition दूसरी जो चीज हमें याद रखनी है वो है इग्जांपल्स बहुत इंट्रेस्टिंग टॉपिक है देखो बिल्कुल मतलब यूस समझ में आ जाएगा बहुत दिक्कत नहीं जाएगी समझने में तो सीधे शुरू कर लेते हैं पहला हमारा जो interaction है इसको हम बोलते है मुट्यालिजम कि वह अलास दूसरा नाव है सिंबाइटिक रिलेशन अता एकाद एकोसिस्टेम में कुंटा ही ओर्गानिजम यहां एक्टा रहात नहीं द्यार ओल्वेज इन रिलेशन और उठला पन और अर्गानिजम इट नेवर सेस्टेंज अलोन प्लांट प्लांट नंबर अनलिमेटेड ग्रोव होई अनलिमेटेड जर का प्लांट नंबर ग्रोव जाला तरका एकमेकानना कॉम्पेटिशन दे तिल अगें तंची देथ हो नारा चे उख्लाई ओर्गानिजम इकोसिस्टेम में एक्टा कजी सर्वाइव करना इट ओल्वेज टाइप है तला आपन मंतों विच्वालिजम मतलब क्या है इस दे इंटरक्शन इन विच बोथ दी इंटरक्टिंग स्पीची आर बेनिफिटेड दोगे जो दोगे ही कशाया बेनिफिटेड है एक्जांपल काया है वगाज असा लाइकेन लाइकेन मेंजा काया बाद दिस इस यह कॉंबनेशन ओफ अलगी याईवक में फंगार परवरा अलगी के नसन में मैं फोटोनीचिस करते हैं फूड प्रोवाइड करते हैं फंग फम्ग वंग पार नंजी नेजा बितरीनिटेशर करते हैं इस शैधे तक लोगे रहाें घ्रेओं आधे में ऑन करनें सीची स अब उसको क्या हो रहा है और हमारा जो पॉलिनेटिंग एजेंट उसको क्या मिल रहा है तोनों का फैदा हो गया एक ऐग्जामपल यह वास्प तो फिग आनी वास्प तो रिलेशन का है वास्प जे थे है कि पॉलिनेशन साथ है जवा कि फिग कि उसे में रिलेशन युकान नी मौत में दोगान में रहता है वास्प जाय को यह करता है यूप करता है यह आपना वास्प ले कर आई साथ है इस प्रोवाइड करते तो दोनों का फायदा हो गया और कुछ एक्जामपल देखो जैसे माईको राइजा मज़ा का यह बाए इट टेज आ जिमबाइटिक असोसियेशन बिट्वेन येश पंगाय और roots of higher plants आता दोगं से अपन फाइदा कसा है पंगस है पंगस plants ला काय प्रोवाइद करे Yes, ये क्या प्रोवाइद करती है ये प्रोवाइद करती है minerals और water जवा कि plants है थे fungus ला काय प्रोवाइद करती है पूड करेक्ट दोगा जबन फाइदा है तो अच्छा बद्धा तीजे रिलेशन है जन जब दे दोगा ही फाइदा जासता तो उसको क्या बोलता है भही हम mutualism second type का interaction जो है यह comments comments बहुत important है बहुत जादा क्योंकि इसके उपर बहुत बार सवाल आ चुका है ठीक है it is very important अब देखो comments आले जा मतलब क्या है one of the interacting species is benefited while another is neither harmed nor benefited एक का फाइदा है दूसरे का ना तो फाइदा ना नुकसान है example देखो क्या है orchid growing as epiphyte यह अगें देखो छोटी-छोटी सी terms है जरूरी बहुत है लेकिन orchid यह जो अधार ना भाईय यह epiphyte है epiphyte मिंज़े दूसरा plant चा फक्ता आधार घेतो है ताचा कड़ो nutrients घेतनी फक्ता आधार हमाई यह अचा plants लापन क्या में तो और्केद आपिफाइट तर ओर्केड ग्रोइंग ऑन ग्रोइंग आज रिलेशन काशा है कि गाईन गाईन ग्री ग्रीट कोई नहीं पड़ रहा है तो यह क्या ओंगाए भीए यह कौमेंसालिजम दूसरे एक्जामपल कया टेल और इग्रिट कैल और इग्रिट तर रिलेशन कसा है कि गाई घाई मशी जाया है यहांचा पाठी वर्त तुम्हें बगएतला सल छोटे बगड़े बसले असल फीचा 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 अब यह इंसेक जब ऊपर आएंगे तुस्ति यग्रेट भीड फीड कर रहा है उसी के जैसे कह जोिए आपके लाएग एक सथिह स्रॉक्चर अपफर करेला मेंद तथ Як पत्था जेगा बर साहल उसले जोयाandанич इस तो खुब सारे ही थै तुम्हाला काय दिशतात यह टेंटाक्ल लाइक स्ट्रक्चर उब्जर कराया मिलेतात कोणा मधे है यह सी आनिमनी मधे है तो यह इस तरीक है गा ना यह हमें कौन दिखता है यह हमारा आनिमन लिखता है कौन सा अजी अभी तो वह बंदा रहे है यह सी आनिमनी है ठीक है यह हो गया हमारा आनिमन आता यह टेंटाक्ल मधे जाउन कौन लबते ही अपली क्लाउन फिष्ख में बगीत लासला औरेंज आनि वाइट गलर चजे पट्टे असती जा बोडी वर्ती तर यह टेंटाक्ल मधना भाप आय पौईज़न स्टिंग रसता्त पण जे यह यह लाजर का टुच केला ना तर अपला आनिमन जो है कोन हाई पोण यह आनिमनी हागा यह इन परख पड़ नहीं तो एक का फाइदा इसको कोई फरक नहीं पड़ रहा है तर अश्य टाइप सजे इंट्रेक्शन है यहाला आपन काया मन तो कॉमेंसालिजम उसके बाद तीसरा इंट्रेक्शन जो आई यह है पैरासिटिजम अब पैरासिटिजम में क्या हो रहा है एक जो है उसका फाइदा है, पारासाइट का फाइदा है, और होस्ट जो होता है उसका नुकसान है, काया है, one of the interacting species is benefited while the other is harmed, एक आता फाइदा है दूसरा नुकसान, आता पारासाइट जे बाड़ा बगा, होस्ट चा बोडी में थे रहा है, सथी यान ने काया गला, स्वाता म सब्सक्राइब करना फूडला डाइजेस्ट कराइची गरज असनि डारेक्ट डाइजेस्टेड फूड काया करता है, एब्सवार्ब करता है, रीप्रेड़क्टिव रेट जो है यान चा खुब जास्ती अस तो, इसके बोड़ी में तो उसमें सस्टेन कर लेंगे, इस तरीके का एटिटूड है या इसमें, और मोस्टली क्या करता है, वेक्टर्स का यूज करता है, मतलब किसी दूसरे को यूज कर रहे है, अपने फाइदे के लिए, तर है पारसाइट में अपना लागा है, अडाप्ट या इस पारसाइट सा फांदा होता है और ह тай ढुआक्सान होता है या उलएज रिम्यमबर पारसाइट नेवर इंट इस पारस्ट निंटन् charter-क यूज क्या ना सथा, क यूज कि लैंखितो तो भरोमें किस के भरोसे जियेंगे ये लों तो ये अपनोस्त का बहूत अलापना मतलब काही बाइड प्लांट काही बर्ड्स है बगाई स्पैशलि मेल हुआ मैना माना को किम थिक ये जो आना भी आपकी तो कॉल काय यह हाँ एजिन कोयल जी जी है ही कहा हार्त स्पैश्ज था एले करते कोणा चावन नेस्ट मधें आपले अन्डियान क्रोव जय है कावय आणि महत्वाद चा मिंचा काया है कोल ना नेस्ट बनवाई ची गरज नहीं पड़ली इसने क्या किया अल्रेडी जो बना बनाया नेस्ट उसमें अपने अंडे ले कर लिया इसने यह तो एक चीज है दूसरी चीज दो को यह जो आना किसके क्रोके यह कोवे के एग हैच होने स से पहले यह कोवेल के एग हैच होते हैं तो इस तरीके का जो एक्जांपल यह आ रहा है किसमें आपके ब्रूड पैरासिटल्सम में उसके बाद नेक्स्ट इंटराक्शन जो है प्रेडेशन अगें प्रेडेशन में क्या और रहा है एक इंटराक्टिंग स्पीसीज यह बे लॉस फेज करना पड़ रहा है या फिर हां में तो अब प्रेडेशन जो है बहूत इंप्रेटेंट एग्जामपल है क्योंकि रूप रेडेशन में घे। डे चाहedं तो दूसरे का नुक्सान था दोनों में सेम चीज थी, लेकिन पारासाइट अपने होस्ट को लिए मस्ञाब नहीं घर रहा था। प्रिडेटर जे इतना बहाँ यह काया करता है प्रेला नहीं किल करता है यह डिस्टिंग्शन जाया है लक्षा टेवाइच आप ला ला दूसरे जाया बगा प्रिडेटर जाया है खुब इंपोइटेंट एद एकोस्टेम मधे कावर करन्ड धे कीप प्रेपोपिलेशन अंड जाया थे एकोस्टेम मधे अता प्रिडेटर जाया है यह डिस्टेम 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 मधे अता प्रिडेटर जाया है यह अता प्रिडेटर जाया है यांचा मध्या अप्लाला काही एडाप्टेशन दिसता है जासा क्यमोफ्लेज यह है स्पीड यह है अप्ला प्रेची खुब जास्ती यह सते एक्जाम्पल आहे जशे काहे है काही मोनार्क बेटर्फ्लाइ यह यह टेस्ट अग बिल्कुल अज खराब स्थे जाचा मोई बर्ड्स यांचा वरती फीड करतने कि वह अपले कैक्टिस यह यह यांचा बॉडी वरती काहे प्रेजेंट है कैक्टिस है कि वह दूसरे इस तरीके से बहुत सारे आपको क्या दिख जाएंगे यह एक्जाम्पल मिल जाएंगे उसके बाद देखो क्या है लास्ट टाइप का जो इंट्रेक्शन वह है कॉम्पिटिशन अगें इंपॉर्टेट इसमें दो तीन टर्म्स भी उसके बारे में डिसक्स करेंगे देखो तो गॉम्पिटिशन में दोनों क्या दोनों इंचान होता है इंट्रास्पेसिटिविक इंट्राथ इंट्रास्पेसिविक मुंझे विद्न मेंबर जम्पीशिए of same species, आता example बगाज असा, एक मांजर है तिनी सहा पिल्ला दिली, सहाज है सहा पन सस्टेन करतने, करण बाँ एक अज मांजर है, आइनि आता यह food साथ ही, सपोज milk साथ ही, सहाज है सहा किटिन जया काया करता, एक में कानना स्कॉम्पीट करता, रिसोर्स साथ ही, तो इस तरह की के कोंपेटिशन जए है क्या हो गई, इंटरस्पेसिफिक, इंटरस्पेसिफिक मैं जब या कहा हो इल, इस इस ए कॉंपेटिशन विदेन, डिफरेंट, स्पीचिज, अलग-अलग स्पीचिज के बीच में अगर कोंपेटिशन है, तो वो कौन सी हो गई, इंटरस्पेसिफ competition ठीक है examples तुम्हाला देले again you can study the examples उसके बाद देखो क्या है reason generally competition के लिए क्या होता है food या फिर आपका habitat mostly क्या आसता है अपले yes क्या होता है यही तो reason होते है इसलिए competition रहती है हमारे organisms में अब यह competition में देखो बिटा दो तीन में देख लेता है फिर हमारी आज की class complete करते हैं कॉंपिटिशन में क्या होता है दो डिफरेंट स्पीशी ओविसली है क्या करता है एक में करना कॉंपिट करता है तो यह रिलेटेट एक टर्म है martiny एक्जांपल तुम्हाला देले लेला बार्णैकल सी कह है का है बार्नैकल स Kita स्पीटाहा से कि ऐ श्रकाटे अप्चली शिंपलान सरके त्म्हाला दीशुषा है तो kę सता त्यवरे थroom याँचा बोडी ला चिपकू लाता अता त्ससिगाइद आ क्यों से सब्सक्राषल आ करदे हादा ट्रीक्रा यह से रचे के मॲाएनल बेल सब्सक्राषल खोंकल होगा जै इस दो और ञाकर सब्सक्रा lonc बारनेकल कढ लो इमाजिन फी एक व्हेल्स बोडी सा एक पार्ट यह व्हेल्स ब्रति तुम्हाला कई दिख लू खुपां एक्जांपल को सारे दिख भरनेकल ड Sü Fun Housing अप्लियनती फ़ए अजू他 कुझ करते होता है खुब कमी नंबर मधे होता जसे तुम्हीं कहा खेला या बारनेकल कुछला बैलनिस ला हटवल तर सगय चे सगय बारनेकल सपलला कशे दिस्तिल कैथल मस टाइप चेस दिस्तिल है काइब कहा तो फास्ट ही थे घ्रो करा यह लागता तर याज कंडीशन ला वीस्टिव रिलीज में जहें कॉंपेटिशन मतले जो डॉमिनेंट कॉंपेटिटीटर है याला तुम्ही का है किला जरका रिमॉफ केला तर जी इनफीरियांट स्पीसेज स्पीसेज श्योती ही क्या करते लगेज डिवाइड लगेज काया करते अवना नंबर इंक्रीज करा एला लगते है ठीक है यहाला सका है मेंता है competitive release second condition यहाला बन्तो गॉस competitive principle अधा गॉस competitive principle बन्जे टू closely related species competing for the same resource cannot exist indefinitely and the competitively inferior species will be eliminated अधा एक्जाम्पल बगुया अपला कड़े काया है ना गवत ग्रास है और या ग्रास वर्ती इस पीड करना रहा दोन स्पीचीज के हुए एक है लेटिस से कॉन है बहिया चलो एक्जाम्पल लेलो कोई भी समारे सपोस हमारे पास काउज है और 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 क्या लेता है राबिट लेता है अब यह दो स्पीचीज है जो ग्रास पर फीड कर रही है अता competitively बशी स्पीचीज करता है तो क्या होगा काउस जा है कि वा राबिट अनलिमेट टाइम स्पीचीज करू शकत नहीं दिस इस दी गौस प्रिंसिपल मग अशी कंडिशन जर कहा है यहाला अवाइड कराई सथी ऑर्गानिजम्स करता है कहीं चेंजेज करता है तो क्योंकि भाया रहना तो दोनों को ही है तो उसी के लिए हमारे और अर्गानिजम्स ने क्या कर रखा है रिसोर्स पाइटिशनिंग मैंजे पीचीज फेसिंग कॉंपेटिशन माइट इवाल मेकानिजम्स दाट प्रमोट्स को एक्जिस्टेंस क्या करता है को प्लांट वरती फीड करता है अब भया पाचो टाइप प्लांट एक ही है पाच डिफ्रेंट टाइप के बर्ड है तर सस्टेन के चाहिए ना कॉंपेटिटर जाले ना एक में कांचे मग याननी काया कहला यानचा फीडिंग हैबिटाइट चेंज करूं टाकला फीडिंग है में परेक्षा फोरेजिंग अक्टिविटी फोरेजिंग में कधि पहा रहों पर दो टाइप करते में न टाइम ला फिड करतें पिशी यानि कैम या घृकी सदु है नीजबी ठाइम लाँ फीड करतें एक गृट्म और dépendस है था है त soupरों घान नेंसरी तुर नाइट ये पी की 100 अंटला को वेसे कर रहा करें और तैनला पीडिना यह वार थेधी कोई प्लत सरे के ऊपर कनी कोई कोई तुस्वाहय करो रहा है । पर्स पाइटिशनिंग तर इथे का हो तो अपना लेसन कंप्लीट होता है एक ओवर विए ठाल आपन यह लेसन चाहे लेसन में अपना काया स्टेडी करा है जा है तर काया है अपन एक थोड़ा इस पॉइंट्स लक्षा तानुए अपन काया डिस्कुस के ला कहीं टर्म्स डि और्गानिजम जो है हाँ कशापद्धते नहीं अडाप्ट करतो एक्स्टरनल एन्वार्मेंट ला करेक्ट अन्तर आपन बगितलो पॉपुलेशन और नहीं पॉपुलेशन शी रिलेटेट टर्म्स बगितला आज अजी क्या देखा जैसे आपका पॉपुलेशन डेंसिटी क्या चीज होती है बर्थ रेट का है डेथ रेट का है सेक्स रेशू का है एज पिरामिड का अस तो यहीं तक हम कंप्लीट कर देते हुंवर्क आपको क्या करना है सारे के सारे एक्जांपल जहां कहीं आपको गें लिख देखेएं यह सारे एक्जांपल्स एक्जांपल रखना है क्यूंकि बहुत ज़रूरी है तो किया गरते हैं आजकी क्लास यही पर कंप्लीट करते में नेक्स आपकी जो क्लास होगी उसमें क्या करेंगे हम 15 का इने क्डिसकर टिसकोरेंगा कौन से प्रिवयस यर् आने की probability है, वो probable question भी discuss करेंगे, ठीक है? तो without dealing, आज की class यही पर complete करता है, I hope you like the video and we'll meet in next class, keep studying, thank you.